नमस्कार दोस्तों, हुडको शेयर में आज के ट्रेडिंग सेशन में 0.82% के आपको क्लियर तेजी नजर आ रहा है। उसी के साथ में देखेंगे स्टॉक में छोटी सी डोजी कैंडल बनता हुआ देखने को मिल रहा है। दोस्तों क्या यहाँ पे स्टॉक में और भी गिरावट आने वाला है या फिर स्टॉक यहाँ से फिर से ऊपर की साइड में बाउंस कर सकता है क्या? तो अगर ऊपर बढ़ेगा क्या टारगेट रहेगा, नीचे जाएगा तो क्या सपोर्ट लेवल रहेगा, सभी कंडीशन के इस वीडियो में क्लियरली समझने वाले हैं। तो इस वीडियो को कंप्लीटली एंड तक जरूर देखिए।
ଅଛି ଫଟୋ।
दोस्तों हुडको शेयर को डिटेल में समझने के लिए मैं आपको लेकर हूँ यहाँ पे एनएसई की वेबसाइट पर। अगर आप नोटिस करेंगे आज की जो ओपनिंग प्राइस आपको दिखाई दे रहा है दो सौ रुपये पैंतीस पैसा में है। लो लगा यहाँ पे one ninety seven point three zero और हाई लगा यहाँ पे देख सकते हो दो सौ दो रुपये अस्सी पैसा में। उसी के साथ देखेंगे एक परसेंट का आपको क्लियर गिरावट नजर आ रहा है। और दोस्तों अगर हम बात करेंगे यहाँ पे एम ऑर्डर को देखेंगे तो आपको यहाँ पे उन्नीस हज़ार आठ सौ चौवन क्वांटिटी जो कि आपको यहाँ पे सेल साइड में दिखाई दे रहा है, जो कि हमारे लिए थोड़ी सी नेगेटिव व्यू क्रिएट कर रहे हैं। और यहाँ पे डिलीवरी क्वांटिटी की बात करेंगे तो इकचालीस point two eight percentage quantity जो कि आपको होल्डिंग में जाता हुआ देखने को मिल रहा है। दोस्तों ये जो परसेंटेज अगर आप इसकी क्वांटिटी देखना चाहते हैं तो आपको क्या करना चाहिए, यहाँ पे जो ट्रेडी, ट्रेडिंग वॉल्यूम आपको दिखाई दे रहा है उसके साथ में आपको इसको जो है परसेंटेज में इसको आ, मतलब कि अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको परसेंटेज पता चल जाएगा कितनी क्वांटिटी आपको यहाँ पे होल्डिंग में जाता हुआ देखने को मिल रहा है। पहले जो है यहाँ पे लिखा रहता था कि इतनी क्वांटिटी, अब यहाँ पे ऐसा नहीं हो रहा है, एनएसई ने ऑलरेडी चेंज कर दिया है, ठीक है। तो कोई बात नहीं दोस्तों, यहाँ से हमें इजीली समझ में आ रहा है, इसमें कोई आ, मतलब वही बात है, परसेंटेज के हिसाब से देखेंगे, जैसे कि ऑलमोस्ट अगर मानेंगे पच्चीस परसेंट तीस परसेंट ऊपर अगर रहता है तो जनरली वो थोड़ा अच्छे पॉजिटिव व्यू माना जाता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे इकचालीस परसेंटेज जो कि हमारे लिए पॉजिटिव है। तो आइए समझते हैं डिटेल में चार्ट में क्या कंडीशन देखने को मिल सकती है। दोस्तों हुडको शेयर को डिटेल में समझने के लिए सबसे पहले चार्ट को लगाएंगे वीकली टाइम फ्रेम पर। जब हम चार्ट को वीकली टाइम फ्रेम पे नोटिस कर रहे हैं तो देख सकते हो ओवरली स्टॉक की जो ट्रेंड है वो आपको इस तरीके से एक अप ट्रेंड में कंटिन्यू करता हुआ नजर आ रहा है। तो अभी की कंडीशन के हिसाब से आप देखेंगे स्टॉक में जो रेजिस्टेंस लेवल आपको दिखाई दे रहा है दो सौ तेईस रुपये में है। सपोर्ट लेवल की बात करें, सपोर्ट लेवल आपको नजर आ रहा है एक सौ पचपन रुपये अस्सी पैसे में। दोस्तों एक चीज़ आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है, आपको पता है मार्केट में पिछले लगभग इसी जो रेंज की बात करेंगे लगभग आपको दो महीना से ढाई महीने के बीच में आपको दिखाई दे रहा है कि स्टॉक इससे रेंज के बीच में ट्रेड कर रहा है। और कैंडल किस तरीके से बना रहे हैं, वीकनेस कैंडल है, डोजी डोजी कैंडल बनता हुआ नजर आ रहा है। दोस्तों आपको पता है इसी टाइम फ्रेम के दौरान पूरी मार्केट में गिरावट थी, मैक्सिमम स्टॉक में आपको बड़ी गिरावट देखने को मिली। उसके बाद स्टॉक में अभी रिकवर हो चुका है मैक्सिमम स्टॉक में, लेकिन इसी टाइम फ्रेम के दौरान जो है बड़ी गिरावट देखने को मिले अलग अलग स्टॉक में। लेकिन हुडको शेयर में आपको इतनी बड़ी गिरावट देखने को नहीं मिली। इसका रीजन क्या है? देखिए दोस्तों, स्टॉक में जब ऊपर जाने की पॉसिबिलिटी रहता है, भले मार्केट में गिरावट रहे, कुछ भी बैड न्यूज आ जाए, लेकिन शेयर में इतनी मतलब कि आ, कुछ फ़र्क पड़ता नहीं। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, अगर मैं आपको क्लियरली समझाऊँ यहाँ पे थोड़े से जूम करके देखिए, ये कैंडल आपको क्या बता रहा है। अगर इस कैंडल को आप रीड करेंगे तो आप समझेंगे कि इस कैंडल ने पहले जो है यहाँ पे यहाँ तक आ चुका था, राइट। मतलब कि आ, कौन से प्राइस का अगर देखें तो लगभग एक सौ साठ के आसपास, ठीक है, तो आ चुका था। फिर लोगों ने यहाँ पे बाई करना शुरू कर दिया और प्राइस को लेकर पहुँचा दिया फिर दो सौ के आसपास, राइट। मतलब कि लोग यहाँ पे एक सौ साठ के पास में इसको रहने नहीं दे रहे हैं। देखिए ना, दोबारा यहाँ पर आया था, फिर से लोगों ने बाई कर लिया। मतलब कि यहाँ पर अगर आप नोटिस करेंगे इसी एरिया में जो है डिमांड बहुत ज़्यादा है। दोस्तों आपको पता है जहाँ पे डिमांड होता है वो होता है कौन सा, सपोर्ट एरिया। सपोर्ट एरिया में डिमांड ज़्यादा होता है और सप, और डिमांड की वजह से स्टॉक कभी अपना सपोर्ट एरिया के पास में टिक नहीं सकता, राइट। क्योंकि जैसे ही वहाँ पे आते हैं लोग बाय करते हैं, क्योंकि हाई डिमांड की वजह से बाइंग हो जाता है और इस टाइप का कैंडल बनता है, यानी कि जो नीचे की साइड में देखेंगे वो शैडो बन जाता है, राइट। तो जैसे कि आपको यहाँ पे क्लियरली दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से हमें एक बात समझ में आ रहा है कि पॉसिबिलिटी बिल्कुल हाई है स्टॉक यहाँ से ऊपर जाने के लिए, राइट। क्योंकि नीचे जाने का तो यहाँ पे कोई कंडीशन बन ही नहीं रहा है, राइट। लेकिन हमें कंफर्मेशन की अगर बात करें तो कंफर्मेशन के लिए तो मैं प्रीफर करूंगा 223 का लेवल या 225 का रहेगा, क्योंकि अगर आप इसको क्लियरली एग्जैक्टली ड्रॉ करेंगे लगभग 226 के पास में आ रहा है, ठीक है। तो इसके ऊपर जाते ही स्टॉक में शानदार तेजी का मोमेंट रहेगा। लेकिन जिनको थोड़ा सा अभी से मतलब रिस्क ले सकते हैं तो उनको क्या करना है, वो क्या करते हैं ना, सपोर्ट पे बाय करते हैं, छोटा सा स्टॉप लॉस लेते हैं और बड़ा प्रॉफिट बना लेते हैं, राइट। तो उनके लिए तो भाई हर हर सपोर्ट एक मौका होता है। जैसे कि आप यहाँ पे अगर नोटिस करेंगे तो जब भी जब भी यहाँ पे प्राइस ने गिरावट दिखाई, यहाँ तक आया, लोगों ने बाय किया। देख रहे कितनी बड़ी बड़ी कैंडल बन रहा है, लोग यहाँ पे बाय कर रहे हैं, राइट। यहाँ पे ऑलरेडी लोग बायर बैठे हुए हैं, बायर ऑलरेडी यहाँ पे खरीद के ले चुके हैं और ये ग्रीन कैंडल में अगेन बाइंग हुआ है, राइट। थोड़ा सा और क्लियरली क्लियरली समझते हैं। आज की कैंडल को अगर समझेंगे, आज की कैंडल में क्या है ना, लोगों ने यहाँ पे न्यूट्रल कंडीशन बनाया, डोजी कैंडल बनाया। रीजन आपको पता है, रीजन देखिए दोस्तों, सिंपल सा रीजन है। अगर आप देखेंगे स्टॉक अभी कहाँ पे है, इसी रेजिस्टेंस जोन में है। ये एक रेजिस्टेंस जोन है। रेजिस्टेंस जोन क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि देखिए बार बार स्टॉक ने उस लेवल को जाने के बाद जो है गिरावट दिखाई, राइट। तो इसलिए ये एक रेजिस्टेंस जोन है, इसी के इसलिए स्टॉक यहाँ पे रुक गया। आज की ट्रेडिंग सेशन में कोई बड़ी वॉल्यूम देखने को नहीं मिली। रीजन यही है, वॉल्यूम की बात कर रहा हूँ, मतलब कि जो मूवमेंट देखेंगे इसमें इतना बड़ी नहीं रहा, क्योंकि क्योंकि यहाँ पे क्या है, रेजिस्टेंस जोन के पास में स्टॉक अभी है और जैसा आप देखेंगे इस लेवल को ब्रेकआउट करेगा इजीली 226 को हिट करेगा और 226 को ब्रेकआउट करते और भी तेजी आएगा, भयंकर तेजी आएगा। तो क्या टारगेट रहेगा वो यहाँ पर मैं आपको समझाने वाला हूँ, दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए समझते हैं 226 का ऊपर हमारे लिए क्या टारगेट रहने वाला है। दोस्तों ये जो लेवल मैंने ड्रॉ किया ये फिबोनाची का लेवल बहुत अच्छा काम करता है। मैंने ऑलरेडी इसका बैक टेस्ट किया हुआ है, अगर आपको नहीं पता तो आप इसको एक बार Research कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला टारगेट आपके सामने आ रहा है दो सौ सत्तर रुपये का रहेगा, दूसरा टारगेट तीन सौ बयालीस रुपये में रहेगा, तीसरा टारगेट आपको दिखाई दे रहा है चार, चार सौ तेरह रुपये में, चौथा टारगेट चार सौ सत्तावन में। सभी कंडीशन को दोस्तों मैंने आपके सामने बहुत अच्छे से क्लियर एक्सप्लेन किया। तो इस वीडियो के लाइक करिएगा, आपकी छोटी सी लाइक मुझे एनकरेज करती है और भी अच्छे से स्टॉक को सिलेक्ट करके आपके सामने वीडियो प्रेजेंट करने के लिए। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइए। स्टॉक में बाय सेल होल्ड करने की कोई भी सलाह सुझाव नहीं है, वीडियो एजुकेशन पर्पज बनाया गया। बहुत बहुत धन्यवाद।